नमस्कार साथियों, मैं सुनील वर्मा अपने YouTube चैनल Studymaths में आपका पुनः स्वागत करता हूं। जैसा कि मैंने आपसे ये प्रॉमिस किया था कि मैं आप लोगों की तैयारी बीटीसी डीएलएड स्तर से करवाऊंगा, इसीलिए मैं आज आप सबको BODMAS के नियम के विषय में बताऊंगा। शुरू करने से पहले आप मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि अन्य सभी लोगों को भी इन सभी वीडियोस का लाभ मिले। तो आइए शुरू करते हैं। BODMAS rule. BODMAS rule में बी का मतलब क्या होता है हम समझते हैं। बी का मतलब है ब्रैकेट, ब्रैकेट बी आर का मतलब है ब्रैकेट, ओ फॉर ऑफ यानी ब्रैकेट होता है आपका कोष्ठक, इसको हम बोलते हैं कोष्ठक। ये ऑफ, ऑफ का मतलब है का गुणा ही होता है ये। डी फॉर डिवीजन, डिवीजन का मतलब है भाग, ये भाग है। और एम का मतलब है मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन जिसका मतलब होता है गुणा करना। और ये आपका A for, A for addition, addition का तात्पर्य है जोड़ से, यानी जोड़ना। और एस फॉर होता है सब्ट्रैक्शन, सब्ट्रैक्शन मीन्स होता है किन्हीं चीज़ों का आपस में घटाव यानी घटाना। ठीक है दोस्तों, आपको फुल फॉर्म पता चल गई होगी। बी का मतलब ब्रैकेट, ओ मतलब ऑफ, डी मतलब division, M for multiplication, A for addition and S for subtraction. तो किन्हीं भी, किन्हीं हम अंकगणित हो या बीजगणित हो, इनकी संक्रियाओं को हल करना है, जोड़ घटाना करना है, जो भी आपको करना है, तो बिना BODMAS rule के इनको हम हल नहीं कर सकते। तो BODMAS rule का बहुत ज़्यादा प्रयोग अंकगणित और बीजगणित दोनों में किया जाता है। और इन BODMAS नियमों को हल करने से पहले आपको कोष्ठक के बारे में अवश्य पता होना चाहिए। तो ठीक है, उसके पहले हम चर्चा कर लेते हैं कोष्ठक के बारे में। तो देखिए, कोष्ठक जो होते हैं वो आपके चार प्रकार के होते हैं। सबसे पहला रेखा कोष्ठक, जिसको हम बोलते हैं लाइन या बार ब्रैकेट। दूसरा छोटा कोष्ठक, जिसको हम बोलते हैं स्मॉल ब्रैकेट। और थर्ड यानी तीसरा जो है आपका वो है मंझला या मध्यम कोष्ठक, जिसको हम इंग्लिश में कर्ली ब्रैकेट बोलते हैं। और लास्ट में सबसे बड़ा जो होता है उसको हम बोलते हैं बिग ब्रैकेट, यानी कि बिग ब्रैकेट या बड़ा कोष्ठक। देखिए, रेखा कोष्ठक को हम एक इस लाइन से दिखाते हैं, छोटे कोष्ठक को हम बस इन दो ऐसे बना देते हैं छोटे ब्रैकेट्स, ये कहलाते हैं छोटे। उसके बाद आपका आता है मंझला ब्रैकेट। मंझले को हम इस कुछ इस तरह से एक कर्ली ब्रैकेट ऐसे शो करते हैं। देन आता है आपका बड़ा ब्रैकेट, तो बड़ा ब्रैकेट आपका इस तरह से बनाया जाता है। ठीक है दोस्तों, अब इनके कुछ हम नियम समझ लेते हैं। कोष्ठक के भी कुछ नियम होते हैं, कैसे उनको क्या हम ऑर्डर में अरेंज करते हैं, किस तरह से उनको लिखते हैं, किस तरह से उनको हम हल करते हैं। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों लिखा है, कुछ महत्वपूर्ण बातों में मैंने लिखा भी है। सबसे पहले अगर आपको इन कोष्ठकों को लिखना है, एक प्रश्न में या एक समीकरण में इन सबको सम्मिलित करना है, तो सबसे अंदर, सबसे पहले कौन सा ब्रैकेट आएगा आपका? सबसे अंदर आने वाला ब्रैकेट है ये आपका बार ब्रैकेट, यानी कि रेखा कोष्ठक। उसके बाद फिर आपका आता है छोटा कोष्ठक, इसके बाद आपका आता है मझिला कोष्ठक, और सबसे अंत में आपको कौन सा ब्रैकेट लिखना है, बड़ा कोष्ठक लिखना है। और इनको हल करने का भी यही तरीका है। क्या सबसे पहले आप किसको हल करेंगे, इस बार ब्रैकेट को, यानी कि रेखा कोष्ठक को या लाइन ब्रैकेट को सबसे पहले आपको हल करना है, वो चाहे कहाँ कहीं भी लिखा हो। उसके बाद दूसरे नंबर पे आपको छोटे ब्रैकेट को हल करना है, यानी स्मॉल ब्रैकेट को हल करना है। तीसरे में आपको मंझले कोष्ठक को हल करना है, कर्ली ब्रैकेट को, और अंत में हम सबसे कहाँ जाएंगे, बिग ब्रैकेट को सॉल्व करने जाएंगे। ठीक है दोस्तों, इतना आपको समझ में आ गया होगा। फिर उसके बाद इसके कुछ नियम हैं वो समझते हैं, और कह रहे हैं कि यदि कोष्ठक के बाहर प्लस का चिन्ह हो, यानी कि ये इस तरह का चिन्ह अगर किसी भी ब्रैकेट के बाहर लगा है, तो उसके अंदर जब ये हम ब्रैकेट खोलेंगे तो उस ब्रैकेट के अंदर जितने भी नंबर लिखे होंगे उन सबके साइन हम चेंज नहीं करेंगे। जब ब्रैकेट के बाहर प्लस का निशान है, किसी भी कोष्ठक के बाहर प्लस का निशान है, तो ब्रैकेट किन्हीं भी ब्रैकेट के अंदर हम चिन्ह नहीं परिवर्तित करेंगे। ठीक है दोस्तों, यानी ब्रैकेट के बाहर अगर प्लस है तो अंदर चिन्ह बिल्कुल नहीं बदले जाएंगे। लेकिन यदि ब्रैकेट के बाहर क्या लगा हो, माइनस लगा हो, ब्रैकेट के बाहर अगर माइनस है तो अंदर के सभी चिन्ह क्या होते हैं, बदल जाते हैं। इतना आपको समझ में आ गया होगा। अगर ब्रैकेट के बाहर प्लस है तो अंदर के चिन्ह ब्रैकेट जब खुलेगा नहीं बदलेंगे, लेकिन जब ब्रैकेट के बाहर माइनस लगा हुआ है तो जब ब्रैकेट खुलेगा तो अंदर के सभी चिन्ह क्या होते हैं, बदल जाते हैं। इतना समझ में आ गया होगा आपको। तो ठीक है, आगे देखते हैं, इसको उदाहरण से समझते हैं कैसे क्या करना है। आइए देखिए, ये एक समस्या लिखी हुई है, यहाँ पे एक क्वेश्चन लिखा हुआ है, इसको हम कैसे देखेंगे, BODMAS का नियम लगाकर देखते हैं पुनः। तो BODMAS के नियम के लिए एक कहावत भी कही गई है, पहले खोलो ब्रैकेट फिर खोलो का, भाग गुणे को हल करके जोड़ घटाने को हाथ लगा। ठीक है दोस्तों, अब देखिए इसके अंतर्गत हमें क्या करना होता है, पहले खोलना है ब्रैकेट फिर खोलना है का।
तो देखिए ब्रैकेट हमारे कहाँ दिख रहे हैं, यहाँ दिख रहे हैं, इसलिए हम सबसे पहले इसको क्या लिखते हैं, ब्रैकेट को हल करने के लिए two upon five as it is हमारा चलता रहेगा जैसे का तैसा। यहाँ का लिखा हुआ है और ये है आपका अस्सी डिवाइडेड बाई यानी भाग करना है आपको चार से, प्लस ब्रैकेट के अंदर क्या लिखा हुआ है चार। मैंने बताया था सबसे पहले आपको किसको सॉल्व करना है, किसको हल करना है, आपको सबसे पहले इस ब्रैकेट यानी बार ब्रैकेट को हल करना है। तो देखते हैं दोस्तों ये क्या लिखा हुआ है, चार हो गया आपका यहाँ, फिर प्लस आठ गुणा तीन माइनस, देखिए बार ब्रैकेट यहाँ लगा हुआ है बीस और तीन, ये बीच में प्लस का निशान है तो बीस और तीन में क्या होगा एडिशन, यानी इन दोनों को हम क्या करेंगे जोड़ेंगे। बीस और तीन हो गया तेईस, यहाँ से आपका आ गया तेईस, और जैसे इनको जोड़ेंगे ये बार ब्रैकेट हल हो जाएगा। इसको अब लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये हल हो गया। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, देखिए कौन सा ब्रैकेट दिख रहा है, ये करली ब्रैकेट दिख रहा है। अब हमें करली ब्रैकेट को हल करना है। तो यहाँ पर क्या चल रहा था, दो बटे पाँच का अस्सी भागे चार प्लस ये चार है प्लस, देखिए इन इस ब्रैकेट में क्या है आठ और तीन का क्या है गुणा, तो सबसे पहले आठ तारीख हम क्या करेंगे, ये चौबीस होगा माइनस तेईस ये आ गया। अब हम क्या करने वाले हैं, ये ब्रैकेट ऐसे लगे रहेगा। हम्म, अब सबसे पहले इन ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, ये चौबीस, चौबीस से तेईस को घटाएंगे, ये पूरा वैसे ही लिखा रहेगा, दो बटे पाँच का अस्सी भागे चार प्लस यहाँ चार आएगा, प्लस चौबीस से तेईस घटेगा तो एक बचेगा, जैसे एक बचेगा तो एक संख्या आएगी, ये ब्रैकेट पुनः हट जाएगा। जब हट गया तो अब क्या बचा, ये बड़ा ब्रैकेट बच रहा है, यहाँ दो बटे पाँच का अस्सी और ये चार प्लस चार एक क्या हो गया दोस्तों, पाँच हो गया। अब आपको हल करना है का, तो हल का को हल करने के लिए क्या करेंगे, दो बटे पाँच मैंने बताया था का का मतलब होता है गुणा, ये भाग चार से करना है, प्लस पाँच हो गया। देखिए दोस्तों तो यहाँ क्या करना होगा आपको, पाँच को अस्सी से गुणा यानी पाँच एकम पाँच, पाँच एकम पाँच बचेगा यहाँ तीन हासिल आएगा, तीन इसके साथ हो गया, चला गया पाँच छक्के तीस हो गया। ठीक है दोस्तों, ये इतना आ गया। अब यहाँ पर क्या आने वाला है, देखिए दो गुणा सोलह, अब क्या होगा भाग होगा, भाग में हम लिखेंगे चार प्लस पाँच, यहाँ जगह कम है तो मैं इधर लिखता हूँ, इसके आगे का यहाँ देखिए क्या आएगा सोलह, सोलह में चार का भाग जाएगा तो चार आएगा, चार चौक सोलह, और ये फिर आ जाएगा दो गुणा चार प्लस पाँच हो गया, चार दूनी आठ प्लस पाँच बराबर तेरह। ये हो गया इसका उत्तर। उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा कैसे हम इसको हल करेंगे। नीचे एक और उदाहरण देखिए, आप समझते हैं इसको कैसे करना है।
तो देखिए, चलिए इसको देखते हैं। काफ़ी बड़ा प्रश्न लिखा हुआ है, इसको हल करने की कोशिश करते हैं। ये क्या लिखा हुआ है, तीन बटे पाँच का चार बटे नौ गुणा दो बटे सात भाग। सबसे पहले आपको पता है हमें क्या करना है, सबसे पहले आपको ब्रैकेट को हल करना है। तो ब्रैकेट देखिए यहाँ लिखे हुए हैं, अंदर बने हुए हैं आठ और पाँच, हम थोड़ा जल्दी कर लेते हैं, आठ ये और पाँच ये आठ पाँच कितना हो गया यहाँ पे, तेरह हो गया, माइनस यहाँ देखिए क्या आएगा, बत्तीस है, इसको हम भाग करेंगे तो आठ के पहाड़े में चार बत्तीस होगा, आठ चौक बत्तीस, क्या बचेगा यहाँ दो गुणा, जब आठ का पहाड़ा बत्तीस में आठ चौक बत्तीस तो बचेगा यहाँ दो गुणा चार, ये हो गया, ठीक है। प्लस ये आपका बार यहाँ लगा हुआ तीन और दो, तीन से दो को घटाना है आपको, तीन में से दो चला जाएगा, क्या बचेगा दोस्तों, एक बचेगा। यहाँ पे आपने एक लिख लिया। उसके बाद देखते हैं क्या आएगा। यहाँ तीन बटे पाँच का का मैंने मैंने बता दी था, का का मतलब होता है गुणा कर देना, यहाँ आएगा चार बटे नौ गुणा दो बटे सात भागे बीस बटे इक्कीस प्लस यहाँ देखिए क्या आता है, थर्टीन तेरह माइनस चार दूनी आठ और आठ एक हो गया, नहीं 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 यहाँ क्या आएगा आठ और ये है प्लस का एक। आगे देखते हैं यहाँ क्या कटने वाला है, तीन, तीन के पहाड़े में तीन एकम तीन और ये तीन तरीका नौ होता है, ठीक है दोस्तों, चार एकम चार बटे पाँच तिया पंद्रह, ये हो गया गुणा, ये क्या है दो बटे सात है, आपको भाग करना है किसका, बीस बटे इक्कीस। देखिए यहाँ पर भाग का निशान लगा हुआ है ये, तो जब भी भाग का निशान होता है इसको हम परिवर्तित करते हैं तो ये नीचे का जो नंबर होता है वो चला जाता है ऊपर और ऊपर का नंबर नीचे आ जाता है, ठीक है दोस्तों। भाग अब किसमें चेंज हो गया, किसमें बदल गया है, ये गुणे के निशान में, प्लस यहाँ तेरह में से आठ को आपने घटाया, पाँच बचा, पाँच में एक जोड़ दिया तो ये हो गया छः, ठीक है दोस्तों, समझ गए। यहाँ से ये ब्रैकेट हमारा हट चुका है। अब देखते हैं कितना आ रहा है, तो ये आपका देखिए कितना है, आ, सात का देखिए पहाड़ा, सात एकम सात, सात दूनी चौदह, सात त्रिक इक्कीस होगा और चार एकम चार होता है, चार पंचे बीस होगा और अब तो कुछ कटने वाला है नहीं, तो तीन और दो का आपस में गुणा, बिकॉज ये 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 आपस में किसमें है, मल्टीप्लाई में है, गुणे में है, तीन दूनी छः हो जाएगा बटे पंद्रह पची पचहत्तर ये होगा, प्लस हो जाएगा छः, इसके नीचे हम वन लिख सकते हैं। इनका हम करेंगे आप लासा यानी लघुत्तम समापवर्तक, तो हो जाएगा पचहत्तर। यहाँ पर छः है, तीन ये था, तीन दूनी छः और हाँ तो ये छः। अब लासा करने के लिए प्लस यहाँ पे छः है, देखिए लासा यहाँ पचहत्तर है, यहाँ भी आपको पचहत्तर लाना पड़ेगा। इसके लिए पचहत्तर से नीचे गुणा कर लिया और पचहत्तर से कर लिया गुणा, ये हो गया हमारा लासा। अगर लासा नहीं है समझ में आ रहा है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको इसको इसका इसका लासा करके बताऊंगा कैसे होता है। छः प्लस छः गुणा पचहत्तर हो जाएगा ये, और यहाँ बटे में हो जाएगा आपका पचहत्तर। अब देखिए ये कितना आता है, छः ये रहेगा यहाँ पे छः प्लस छः पंचे तीस होता है, तीस का जीरो हासिल तीन हो गया, सात छः बयालीस, बयालीस और तीन हो गया पैंतालीस, पैंतालीस भागे सात, इसको जोड़ देंगे आ जाएगा आपका चार सौ छप्पन बटे पचहत्तर, ये पचहत्तर था, ये हो गया पचहत्तर। अब देखिए इसका क्या करने वाले हैं, इसको अब हम भाग कर।